नमस्कार, मैं doctor Rachna Mehta, government PG college Dholpur से आप सबको नमस्कार करती हूँ। हम लोग आज एमए फाइनल के पेपर फर्स्ट का टॉपिक फर्स्ट मध्यकालीन भारत के प्रमुख स्रोत का पार्ट टू लेक्चर कर रहे हैं। पार्ट वन लेक्चर में मैंने आपको जो समकालीन इतिहासकार थे उनके बारे में जानकारी दी। ये समकालीन फारसी ग्रंथ एक बार मैं पुनः आपको रिकैप करा देती हूँ। सबसे महत्वपूर्ण इनमें थे तुजुके बाबरी, जिसे बाबरनामा कहा जाता है, जिसे बाबर ने स्वयं लिखा था। उसके बाद थी हुमायूं नामा, जिसे गुलबदन बेगम ने लिखा था, जो कि बाबर की पुत्री थी। तारीख शेरशाही थी, जिसका लेखक था अब्बास खान सारवानी, जिसको शेरशाह सूरी के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है। उसके बाद अकबर के काल के लिए महत्वपूर्ण पुस्तक है अकबरनामा, जिसे अबुल फजल ने लिखा था। मुंतखाब उत तवारीख, जिसे अब्दुल कादिर बदायूनी ने लिखा था, और तबकात अकबरी, जिसे ख्वाजा निज़ामुद्दीन अहमद ने लिखा था। इसके बाद जहांगीर के काल की जो प्रमुख पुस्तक है वो तो तुजुक है जहांगीरी है, जो कि जहांगीर द्वारा लिखित उसकी आत्मकथा है। उसके बाद आता है इकबाल नामा है जहांगीर, जिसे मोतमिद खान ने लिखा था। बादशाह नामा मोहम्मद अमीन गजनवी ने कहा था, जो शाहजहाँ के काल में है। और इसके बाद जो प्रमुख पुस्तकें थी वो थी मसीर ए आलमगीर और मुंतखब उल लबाब, जिसमें हम औरंगज़ेब के इतिहास के बारे में जानते हैं। आज का हमारा टॉपिक है विदेशी यात्रियों के वृत्तांत। मैं आपको बता दूं कि साहित्यिक स्रोतों में हम तत्कालीन जो स्रोत है उनको दो भागों में नॉर्मली डिवाइड करते हैं। पहला है समकालीन साहित्य और दूसरा होता है विदेशी यात्रियों के वृत्तांत। तो आज हम विदेशी यात्रियों के वृत्तांत करेंगे। इनमें सबसे पहले हम लेते हैं विलियम हॉकिंस। ये जहांगीर के काल में हिंदुस्तान में आया था। पहले सूरत आया और फिर वहाँ से उस समय की राजधानी आगरा में चला गया। उसने जो भी अपनी प्रवास काल में भारत में देखा, महसूस किया, उसे अपने यात्रा वृत्तांत में लिखा। जैसे उस समय नौरोज का उत्सव, सम्राट का तुलादान, दरबारी व्यवस्था, सम्राट जहांगीर का दैनिक जीवन हाकिंस ने देखा और उसे उसने लिखा। मशहूर इतिहासकार डॉक्टर बेनी प्रसाद ने लिखा है कि इस समय की प्रशासकीय व्यवस्था और सामान्य लोगों के जीवन के बारे में हॉकिंस ने जो सूचना दी है, उसका प्रयोग इतिहास के विद्यार्थियों को सजग रहकर करना चाहिए, क्योंकि यह वृत्तांत अतिशयोक्तिपूर्ण है। ये अंडरस्टैंडेबल है क्योंकि एक अंग्रेज़ जब भारत में आता है और नई संस्कृति को समझता है तो कई बार उससे त्रुटियाँ भी होती हैं और कई बार वो अतिशयोक्तियाँ भी करता है। इसलिए इसको हमको ध्यान से पढ़ना चाहिए, मगर ये ज़रूर है, हमें समझना चाहिए कि तुजुक जहांगीरी और विलियम हॉकिंस की पुस्तक को अगर हम दोनों को साथ पढ़ेंगे तो हमें सिक्के की दूसरे पहलू के बारे में भी समझ में आएगा, इसलिए उसका महत्व को हम अस्वीकार नहीं कर सकते हैं। अब दूसरा है sir Thomas Roe. Sir Thomas Roe British सम्राट जेम्स प्रथम के दूत थे और इसी रूप में वो जहांगीर के दरबार में आए थे। करीब चार साल तक वो भारत में रहे और बाद में जब वो इंग्लैंड वापस पहुँचे तो उन्होंने अपना यात्रा वृत्तांत लिखा। इस यात्रा वृत्तांत में उन्होंने विस्तार से मुगल दरबार की व्यवस्था और वातावरण के बारे में लिखा, मगर उसका जो वृत्तांत है उसको हमें बहुत सावधानी से पढ़ना चाहिए क्योंकि उसने कुछ त्रुटियाँ की है, जैसे कि डॉक्टर बेनी प्रसाद लिखते हैं, टॉमस रो इन शाही चरित्रों यानी कि जहांगीर, शाहजहां, नूरजहां, आसफ खान के प्रति निष्पक्ष नहीं रह पाया। टॉमस रो ने मुगल दरबार में व्याप्त दरबारी गुटबंदी के बारे में जो लिखा है वो पूर्ण रूप से विश्वसनीय नहीं है। डॉक्टर बेनी प्रसाद आगे लिखते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है कि मुगल दरबार में आपसी ईर्ष्या द्वेष का वातावरण बना रहता था, किंतु इस संदर्भ में जो घटनाएँ टॉमस रो ने प्रस्तुत की हैं वो सत्य प्रतीत नहीं होती हैं। मगर जैसे मैंने आपको बताया था, सर टॉमस रॉय सिक्के का दूसरा पहलू दिखाते हैं। फिर आता है तीसरा, और वो था पीटर मंडी। यह भी विलियम हॉकिंस और टॉमस रॉय के जैसे ही अंग्रेज व्यक्ति था, मगर ये जहांगीर के काल में ना आकर शाहजहां के काल में हिंदुस्तान में आया था। पहले सूरत आया और सूरत से फिर आगरा फैक्ट्री का प्रबंधक नियुक्त किया गया। यह लगभग आठ वर्षों तक हिंदुस्तान में रहा और इसमें उसने कई प्रांतों के कई नगरों की यात्रा करी, जैसे मालवा, उत्तर प्रदेश, बिहार। वो हमें हिंदुओं के सामाजिक और धार्मिक रीति रिवाजों के बारे में जानकारी देता है, मुग़ल बादशाहों के जीवन के बारे में देता है, जैसे कि कई उसने लिखा है कि हाथियों की लड़ाई होती थी। औरंगज़ेब, दारा और शुजा जो शाहजहाँ के तीन पुत्र थे, उनके विवाह कैसे हुए थे। नौरोज़ एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो त्योहार था, उसका विवरण उसने दिया है और मीना बाज़ार, उसका विवरण भी उसने दिया है। साथ में उसने शाहजहाँ के काल के महत्वपूर्ण राजनीतिक घटनाओं का भी वर्णन किया है, जैसे कि शाहजहाँ का दक्षिण अभियान, महाबत खां का दौलताबाद अभियान और उसकी विजय आदि। अब हम अगले विदेशी यात्री पर जाते हैं और वो है बर्नियर। अब ये जो है, ये दूसरे यूरोपीय यात्रियों से भिन्न था, क्योंकि ये बहुत ही समझदार और शिक्षित व्यक्ति था। ये इंग्लैंड का वासी न होकर फ्रांस का वासी था। 1658 वो भारत में आया। वह काल वह है जब शाहजहां के पुत्रों के बीच में उत्तराधिकार युद्ध चल रहा था। उसने लाहौर, राजमहल, कासिम बाजार, मछलीपट्टम, गोलकुंडा जैसे महत्वपूर्ण नगरों को देखा और उसका विवरण किया। समकालीन राजनीतिक घटनाओं के बारे में भी उसने विस्तार से विवरण दिया है। डॉक्टर ब्रेनी प्रसाद के अनुसार से बर्नियर का जो विवरण है वो सत्य प्रतीत होता है। इसके बाद जो अगला विदेशी आया वो था टेवर्नियर, जॉन बैप्टिस्ट टेवर्नियर। यह भी बर्नियर की जैसे ही एक फ्रांसीसी था, व्यवसाय से जौहरी था और युवा अवस्था में उसने यूरोप के बहुत सारे राज्यों का भ्रमण किया था। और उस 1640 में वो पहली बार भारत आया और इसके बाद छह बार वो भारत में आया। इसलिए उसका विवरण हमें बहुत ही महत्वपूर्ण लगता है। सामाजिक और आर्थिक विषयों पर उसके विचार मूल्यवान हैं। वह लिखता है, जहाँ बनिए लोग काटने से इनकार करते हैं, वहाँ फिरंगी क्या करेंगे। व्यापारिक मार्गों के बारे में भी वो हमें स्पष्ट जानकारी देता है, मगर जो राजनीतिक घटनाओं का जो विवरण है वो अधिक विश्वसनीय प्रतीत नहीं होता है।
इसके बाद एक इटली के व्यक्ति का भी यात्रा वृत्तांत हमें मिलता है और वो है मनुची। 1653 में मैं भारत आया और उसके बाद अपनी मृत्यु तक वो यहीं रहा। वह दारा का पक्का समर्थक था और वो औरंगज़ेब से घृणा करता था क्योंकि वह दारा का समर्थक था। उसने भारत के राजनीतिक और सामाजिक जीवन को बहुत नज़दीक से देखा था, मगर क्योंकि उसे निजी ज्ञान का अभाव था, वो सुनी सुनाई और बाजारी गप्पों में के आधार पर उसने अपना वर्णन लिखा है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा सत्य प्रतीत नहीं होता है। मनुची ने जो पुस्तक लिखी है उसका नाम है स्टोरिया डो मोगोरो। इसकी चार बड़ी बड़ी जिल्द है, जिसका अनुवाद विलियम अरविंद ने किया है। अरविंद लिखते हैं, शाहजहां के शासन के पिछले वर्षों के लिए और औरंगज़ेब के पूर्ण शासन के लिए मनुची एक ऐसा लेखक है जिसके कथनों की अवहेलना नहीं की जा सकती है। मनुची ने जो एक चीज़ लिखी है वो भविष्यवाणी के रूप में लिखी थी, मगर काफ़ी सत्य प्रतीत होती है। उसने लिखा था, मैंने जो कुछ देखा है और परीक्षण किया है उसके आधार पर मैं बलपूर्वक कह सकता हूँ कि यूरोपीय सैनिकों की तीस हज़ार की एक सेना जिसका संचालन योग्य सेनापति कर रहे हों, वह सारे मुगल साम्राज्य को जीत सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि वह मुगल सेना की पतन की समझ रखता था। मनुची पुर्तगालियों, जेजुएट्स, पादरियों और औरंगज़ेब से घृणा करता था, इसलिए उन सब की उसने कड़ी आलोचना की है। डॉक्टर बनारसी प्रसाद सक्सेना लिखते हैं, मनुची यद्यपि एक उपयोगी लेखक है, परंतु उस पर बहुत भरोसा नहीं किया जा सकता है। हमें यह समझना पड़ेगा कि ये जो विदेशी यात्री हैं, William Hawkins, sir Thomas Roe, Peter Mundy, Bernier, Tavernier और मनुची, ये सब ऐसे इतिहासकार हैं जो भारत को पूरी तरह से नहीं समझते हैं। इसलिए उनको पढ़ते हुए हमें फारसी ग्रंथों का भी अध्ययन करना चाहिए और दोनों का मिलकर जब हम अध्ययन करेंगे तभी हमें मुगलों के बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिलेगी। धन्यवाद।